मेले में लड़की छेड़ने से मना किया तो वोलेंटियर पर 7-8 लोगों ने चाकू और चौपर और लोहे की रोट से जानलेवा हमला कर दिया जिसमें ये गंभीर रूप से घायल हो गया है आगों बता दे कि मुम्रा के अचानक नगर रोट के किनारे करीब 7-8 लोगों ने कादिर नजीर शेख नाम के एक वोफ पर जानलेवा हमला कर दिया है कादिर ने बताया कि दो दिन पहले ही ये हमला करने वाले तमाम लड़के मिटल ग्राउंड में लगे मेले में आकर लड़कियों से छेडखानी कर रहे थे और उसी मिटल ग्राउंड के मेले में कादिर नर्जे स्टेक ये वोलेंटियर के तौर पर काम कर रहे थे और कादिर ने देखा कि जब ये यूवप मेले में आई हुई लड़कियों के साथ छेड़कानी कर रहे थे तो इन्हों ने छेड़कानी करने वाले इन यूवपों को मना किया जिसके बाद ये यूवक वहाँ से चले तो गए मगर कल रात में जैसे ही मेला साड़े ग्यारा बजे के आसपास बंद हुआ और कादिर मेले से बाहर निकल कर अचानक नगर रोड के पास पहुंचे थे तभी इन सभी यूवक जो संजय नगर के रहने वाले बताए जा रहे है इन साथ से आठ यूवकों ने चाकू चौपर लोहे की रोड से कादिर नजीर शेख पर हमला कर दिया इस जानलेवा हमले में कादिर के सिर में कई टाके लगे हैं और पीठ पर भी वार हुआ है अलगे कादिर को बुरहनी हॉस्पीटल में भर्ती कर आई गया जहां उसका इलाज चर रहा है है वहीं इस पूरे मामले में पर दो दिन पहले मेले में लड़की लोगा चेल रहें तो मैं वहां पर वाल इंडर काम है और वहां पूर नशे में देख तो वहां पर नोगने एक तुलापा मार भगा दे लोग तो अचन वह ने रखे हुए तो आज लोग मैं निकला बाद कि अरो द्र्पे दाने की लिए तो मीगो अर्चनक में रोदे और सिदा माना चलिए उन के पास चाकुता बंड़ो और और को अपके सर्फे का ही तबार की ओए ना कितना टांका ग outta को पुलिस में शिकायत लेगर की भी है डी ऐसे लेगें अ Speech जो आइ